नमस्कार दोस्तों, AdviseTvtube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गमले के ऊपर। आज मैं आपको इस पूरे वीडियो में बताऊंगा कि आपको अपने गार्डन में कौन से गमले का उपयोग करना चाहिए, कौन से गमले आपके लिए बेहतर रहेंगे और कौन से गमले का आप उपयोग ना करें। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे AdviseTvtube चैनल को Subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करें। अगर हम बात करें कि गमले कितने प्रकार के होते हैं तो दोस्तों गमले बहुत सारे प्रकार के होते हैं, बहुत सारे मटेरियल से बने होते हैं। जैसे आपका सेरामिक्स का गमला हो गया, आपका प्लास्टिक का गमला हो गया, सीमेंट से बना गमला हो गया, मिट्टी से बना गमला हो गया, पीतल से बना गमला हो गया, लोहे से के भी गमले आप बनवा सकते हैं, टीन में आप गमले लगा सकते हैं यानी पौधे लगा सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। अगर आप गमले के बारे में सोच रहे हैं तो बहुत सारे आपको गमले बहुत तरह के मिल जाएंगे। अब अगर बात की जाए कि सबसे बेहतरीन यानी सबसे प्लांट के लिए सबसे अच्छा गमला कौन सा होता है, तो मैं तो यही रिकमेंड करूंगा आपको कि हमेशा आप मिट्टी के पॉट ही लीजिए। अगर आप कोई भी पौधा लगा रहे हैं तो मिट्टी के पॉट थोड़ा सा आपको केयर करने की ज़रूरत उसमें पड़ती है, लेकिन प्लांट के लिए आपकी काफ़ी अच्छा रहता है मिट्टी का गमला। अगर आप कोई भी प्लांट लगा रहे हैं, चाहे आपका फ्लावर प्लांट हो, फ्रूट प्लांट हो, वेजिटेबल प्लांट हो, कोई भी प्लांट हो, सारे प्लांट के लिए आपको मिट्टी का गमला ही चुनना चाहिए। मैं भी अभी तक मिट्टी का गमला ला नहीं पाया हूँ क्योंकि हमारे यहाँ जल्दी से मिल नहीं पाता है, तो मैंने कुछ प्लास्टिक के ही गमले मैंने लिए हैं। बाकी मैं जो भी अपने पौधे लगाता हूँ वो ज़मीन पे ही लगाता हूँ क्योंकि मेरे पास इतनी स्पेस है, मैं गमले में बहुत कम ही प्लांट लगा के रखा हूँ। मेरे पास इतनी स्पेस है कि मैं ज़मीन पे भी लगा सकूँ प्लांट को, तो इसलिए मैं ज़्यादा गमलों पे ध्यान नहीं दे पा रहा हूँ। लेकिन अगर आपके पास स्पेस नहीं है, आप गमलों में अपना पौधा लगाना चाहते हैं तो हमेशा आप मिट्टी के ही गमले का चुनाव करें। अब हम बात करते हैं कि मिट्टी के गमले का चुनाव ही हमें क्यों करना चाहिए। तो दोस्तों कुछ उसके बेनिफिट होते हैं जो दूसरे गमले में नहीं होते हैं। जैसे जो मिट्टी के गमले होते हैं, ये पानी की अधिकता, अगर पानी आपने ज़्यादा भी डाल दिया तो उसको कम करके और वातावरण की नमी को सोख कर भी आपके पौधे की ग्रोथ वो अच्छे से करते रहते हैं। बाकी के जो गमले होते हैं उनमें हवा का आवागमन नहीं हो पाता। जैसे आपका मिट्टी की ये प्लास्टिक का गमला हो गया, इसमें हवा का आवागमन सही से नहीं हो पाता है, इसलिए ये जो हमारा प्लास्टिक का गमला होता है ये प्लांट के लिए अच्छा नहीं होता है। और मिट्टी के गमले में कुछ दिक्कतें भी आती हैं, जैसे जो मिट्टी के हमारे गमले होते हैं थोड़ा वज़न में ज़्यादा होते हैं और इनकी आपको ज़्यादा देखभाल करनी होती है। ये जल्दी से टूट भी जाते हैं, अगर बाई चांस गिर गए, आपके हाथ से छूट गया या ऐसे ही हवा के कारण गिर गया तो आपका ये गमला टूट जाता है, तो फिर आपको नया गमला लेना पड़ता है। तो थोड़ा देखभाल इसकी करने की ज़रूरत पड़ती है।
इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में भी टूटने में दिक्कत होती है। जब आप इसमें से कोई प्लांट निकालते हैं तो भी इसमें टूटने की दिक्कत रहता है। तो बस अगर आप थोड़ी सी केयर कर लेंगे और अच्छी क्वालिटी के अगर आप गमले लाते हैं, मिट्टी के गमले में भी बहुत सारी क्वालिटी आपको मिल जाएंगी। जो जब भी आप मिट्टी का गमला लेने जाएं तो आप एक चीज़ का विशेष ध्यान दें कि जो भी एकदम अच्छे से पका हुआ गमला हो, यानी जो ज़्यादा पका हुआ गमला रहता है वो काफ़ी मजबूत रहता है और उस जो कम पका हुआ गमला रहता है वो उसकी अपेक्षा कम मजबूत रहता है। तो आप हमेशा एकदम से जो लाल कलर का रहे प्लास्टिक का, सॉरी जो मिट्टी का गमला एकदम से रेड रेड आपको दिखाई दे, ज़्यादा पका हुआ दिखाई दे, आप उसी गमले का चुनाव करें ख़रीदते वक्त। बाकी आप अपने हिसाब से प्लास्टिक के गमले भी ले सकते हैं, लेकिन आपको प्लास्टिक का गमला लेके छत पे नहीं रखना है। जिस तरह आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, अगर आपके यहाँ ज़्यादा धूप हो रही है और उसको आप छत पे रखेंगे तो नीचे से भी उसको गर्मी मिलेगी और ऊपर से तो गर्मी मिल ही रही है, तो आपका प्लांट उसमें से डेड होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। मैंने भी कुछ इसमें प्लांट लगा रहे हैं, लगभग वो सूखने के कगार पर आ गए हैं। तो आप हमेशा मिट्टी के गमले का ही चुनाव करें। अगर आप प्लास्टिक के गमले का चुनाव करते हैं तो आप कुछ इंडोर प्लांट के लिए कर सकते हैं या फिर किसी ऐसी जगह पर रखें जहाँ पे थोड़ी छाया रहे। डायरेक्ट अगर आप सनलाइट में रखने की सोच रहे हैं तो मेरे हिसाब से जो ये प्लास्टिक के गमले होते हैं सही नहीं होते, क्योंकि ये तुरंत ही गर्म हो जाएंगे और तुरंत ही ये ठंडे हो जाते हैं। तो दोस्तों, जब भी आप गमले लेने जाएं तो सबसे पहले वरीयता आप मिट्टी वाले गमले को दीजिए, इसके बाद आप सीमेंट वाले गमले को वरीयता दीजिए, इसके बाद आप प्लास्टिक के गमले खरीद सकते हैं। अगर आपको दोनों गमले नहीं मिल पा रहे हैं तो ही आप प्लास्टिक के गमले खरीदें। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।